डिस्क्राइब करेंगे कि आपकी जो चॉइस लॉकिंग है, आपको कैसे पता चले कि आपकी चॉइसेस लॉकिंग आपकी हंड्रेड परसेंट हो ही गई है। साथ ही साथ आपकी सीट अलॉटमेंट कब आएगी, हम आपको ये दोनों बात का आपका डिस्क्राइब करेंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले ये देखिए कि ऑनलाइन चॉइसेस लॉकिंग, इस स्टेप को देखते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने लिखा है कि अगर आप चॉइसेस फिलिंग करते हो, करने के बाद आपको क्या करना होगा, निर्धारित तिथि के अंतर्गत आपको क्या करना है, सेव की हुई चॉइसेस लॉक लॉक करना होगा। क्या करना होगा, समझ रहे हैं बात ना? यानी अगर आप चॉइसेस मतलब फिलिंग करते हो, फिलिंग करने के बाद आपको क्या करनी अनिवार्य होगा, तो आप लोग देख सकते हैं, आप लोग बोलोगे कि ओके सर यहाँ पे जो चॉइसेस फिलिंग के बाद आपको क्या करना अनिवार्य है, तो आप लोग बोलोगे सर चॉइसेस लॉक करना है, ठीक है। अब देखिए उसके बाद होता क्या, फिर सेकंड स्टेप ये लिखते हैं कि चॉइसेस लॉक करने से पहले अभ्यर्थी अपनी चॉइस क्रम को भली भांति, नहीं होता है कि आप एक बार देख ले, ऐसा नहीं है कि आप आपको मन नहीं और आपने उस कॉलेज को डाल रखा, ध्यान से देखिए चॉइसेस लॉक करने के बाद आप कोई भी चेंज नहीं कर सकते हो, बिल्कुल सही बात है, ये बात सब बच्चे जानते हैं। चलिए फिर आपको आगे लिखते हैं कि यहाँ पे कि यदि अभ्यर्थी निर्धारित तिथि में चॉइसेस लॉक नहीं करता है, अब देखिए यहाँ पे क्या लिख रहे हैं, काफी बच्चों का ये कंफ्यूजन है कि अगर मान लीजिए आपको एक टाइमिंग दिया गया चॉइसेस लॉक करने के लिए, अगर आप चॉइसेस लॉक नहीं कर पाते हो तो चॉइसेस लॉक जो अंतिम तिथि है ना, मान लो कि आपको दिया गया कि इतना से इतना तारीख तक आपको चॉइसेस लॉक कर लेना है, अगर आपने चॉइसेस लॉक कर लिया तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे इनके हिसाब से अगर आप चॉइसेस लॉक भी आ, आ, मतलब चॉइसेस लॉक की निर्धारण अंतिम तिथि की अंतिम तिथि में choices lock auto auto lock हो जाएगी। क्या समझे बात? मतलब ये भी है कि आप चॉइसेस लॉक कर ली, आपको बढ़िया बात है, लेकिन यदि अभ्यर्थी, यदि कोई कैंडिडेट आपका चॉइसेस लॉक नहीं करता है तो चॉइसेस लॉकिंग की निर्धारित अंतिम तिथि में चॉइसेस क्या होगी आपको भी पता है, इनकी ऑटोमेटिक लॉक हो जाएगी, ठीक है। लेकिन फिर भी हम आपको ले चलते हैं इनकी वेबसाइट पर, आपको बताते हैं कि चॉइसेस लॉक आप लोग कैसे चेक करो आपकी चॉइसेस लॉक हुई है कि नहीं, ठीक है। चलिए हम आपको सबसे पहले आपको ले चलते हैं आपके इनके वेबसाइट। तो चलिए इनकी हम ऑफिशियल वेबसाइट पे आ गए। ऑफिशियल वेबसाइट पे आने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, ऑफिशियल वेबसाइट पे आने के बाद हम क्या करते हैं, यहाँ पे आपको, यहाँ पे आपको इस पे करके काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन पे आपको, ओके बच्चों, तो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आ गए। ऑफिशियल वेबसाइट पे आने के बाद हम यहाँ पे आप क्या क्या करते, क्या करते हैं, आप लोग बोलोगे सर यूजर आईडी जो भी पासवर्ड होगा और पासवर्ड डाल के जो भी है, अब, अब तो ये क्या चीज़ ऑप्शन दे रही है, चूंकि वेबसाइट आपका हैंग नहीं, इसी कारण से आप लोग देख सकते हो अभी आपका सिक्योरिटी वाला भी दे रही है। सिक्योरिटी वाला आपको भरने आता होगा, नहीं आता होगा तो हम आपको सिखा भी देते हैं। देखिए जैसे यहाँ पे गए और चार पाँच वो तो यूजर आईडी पासवर्ड डाल लीजिए लोग, यहाँ पे क्या होगा इक्वल टू नौ, यहाँ पे अपना डाल के अपना लॉगिन कीजिएगा, ठीक है, हम करके अभी दिखा रहे हैं। चलिए हम ये बता रहे हैं, अगर जिन बच्चों ने आपका चॉइसेस, यहाँ पे देखिए जिन बच्चों ने आपका चॉइसेस अगर आपने लॉक नहीं किया होगा तो आपके सामने लिखने लगा यहाँ पे चॉइसेस सीट चॉइसेस पेंडिंग, और अगर आपने रजिस्ट्रेशन भी नहीं किया होगा तो आपका लिखने लगेगा, याद रहे अगर आप रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाते हो, सुन रहे हैं बात आप लोग, आप लोग बोलोगे यार सर कि अगर आप रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाते तो आपको लिख देगा रजिस्ट्रेशन फी पेंडिंग, अगर आप, आप चॉइस फिलिंग नहीं किए होंगे तो आपको या सीट लॉक जो भी आप कहिए अगर नहीं किए होंगे तो आपको लिख देगा सीट चॉइसेस पेंडिंग। अब हम आपको बताते हैं जिन्होंने आपका चॉइसेस लॉक कर लिया होगा उसके सामने किस प्रकार का शो करे। ओके बच्चों, यहाँ पे और जिन बच्चों ने आपका चॉइसेस लॉक कर लिया होगा, याद रहे, और जिन्होंने रजिस्ट्रेशन अच्छा से कर लिया होगा उनके सामने लिख लेंगे रजिस्ट्रेशन फी कंप्लीट, उसका आपका आपका जो भी आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। और चॉइसेस लॉक पहचानने का यही तरीका है कि जैसे ही अगर आप अपना लॉक करते हो, लॉक करने के बाद यहाँ पे लिखने लगा click here to fill choice यहाँ पर लिख रहा था ना, और यहाँ पे आप लोग देखोगे तो इसका भी आपको स्टेटस कंप्लीट लिखने लगेगा। जो पहले क्या दिख रहा था तो पहले पेंडिंग दिख रही थी, अब हमको यहाँ पे आपको कंप्लीट दिखने लगेगा। यहाँ से आप लोग अपना प्रिंट आउट भी कर सकते हो या डाउनलोड भी कर सकते हो, आपको डाउनलोड करके दिखाते हैं। तो चलिए हम आपको वहाँ से हम आपको डाउनलोड करके भी आपको दिखाने की कोशिश करते हैं। साथ ही साथ अगर आप इस पर क्लिक कर दोगे ना, जिन बच्चों ने आपका चॉइसेस लॉक कर दिया होगा तो हम आपको दिखाते हैं क्या क्या दिखेगा, हम पहचाने का तरीका। तो जैसे ही अगर आपने लॉग इन कर लोगे, लॉग इन करने के बाद देखिए यहाँ पे अगर आप वहाँ पे चॉइसेस लॉक वाला पे क्लिक करते हो ना, जो भी हो, तो आपको यहाँ पे लिखने लगेगा कि your choices have been locked, kindly आपका print your print your report. तो यहाँ से प्रिंट वाला भी ऑप्शन दे रहा है, इसका मतलब आप लोग समझिएगा कि हमारी चॉइसेस क्या हो गई है, आपकी लॉक हो गई है। ठीक है, हम चलिए हम आपको प्रिंट वाले पे क्लिक करके दिखाते हैं। जैसे ही उस पर प्रिंट वाला पे भी क्लिक कर लोगे, अब आपने जितना सारा प्रेफरेंस आपने ऐड किया है शुरू से लेकर वन से लेकर आपने सारा चीज़ आपकी यहाँ पे आपकी आपकी दिखने लगे कि आपने कितना कॉलेज ऐड किया। देखिए हमने इस बच्चे के लिए तीस कॉलेज ऐड किया है, आपको तीस कॉलेज यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। साथ ही साथ यहाँ पे इन्होंने ये भी लिखा है कि जिन बच्चों का अगर आपकी आपकी सीट अलॉटमेंट आपकी हो जाती है, हम आपको बता रहे हैं कि सीट अलॉटमेंट कब होगी, तो सीट अलॉटमेंट आपकी हो जाएगी, तो सीट अलॉटमेंट हो जाएगी तो आपको आठ से नौ नवंबर के बीच में आपको कितना जमा करना होगा, तो आपको बोलोगे सर पाँच हज़ार रुपये आपको जमा करने होंगे। ठीक है, ये भी बात आपको हम क्लियर कर देते हैं। तो ये बात आपको अगर यदि आपको सीट अलॉटमेंट अगर नहीं होता है तो फिर से आपको फिर से आपको पाँच सौ रुपये देने पड़ेंगे। देखिए इनकी इतनी मतलब लापरवाही और मतलब अच्छा सिस्टम नहीं है इनका कि हर राउंड के लिए आपको पाँच हज़ार देना, पाँच सौ देने पड़ेगा। तो अगर आपको सीट अलॉटमेंट हो जाती है तो पाँच हज़ार रुपया सिक्योरिटी मनी दीजिए और जाकर अपना काउंसलिंग में नहीं नहीं होता आपको जहाँ पे कॉलेज अलॉट होता है वहाँ पे जाकर अपना एडमिशन कराइए। उसके अलावा या अगर आपको सीट अलॉटमेंट नहीं होता है तो आपको नेक्स्ट राउंड में आपको फिर से क्या कितना लगेगा, आप लोग बोलोगे सर पाँच सौ रुपये फिर से लग जाएंगे। ठीक है, तो ऐसा ही आप लोग अपना इस जो आप आपने चॉइसेस लॉक किया होगा इसका आपने अपना आप लोग अपना प्रिंट करा लीजिए। यही तो पहचानने का तरीका है। अगर रिपीट, अगर आपको पहचानने का हम आपको तीन तरीका बता रहे हैं कि आपकी चॉइसेस लॉक हो गई है। फर्स्ट तरीका जैसे अगर आप इस पे लॉक इस पे लॉक वाला चॉइसेस पे खोलोगे आपका भीतर लिखने लगेगा कि आपने चॉइसेस जो लॉक कर लिए। दूसरा तरीका जो पहले यहाँ पे आपकी पेंडिंग लिख रही थी यहाँ पे आपके कंप्लीट लिखने लगेगी। दो तरीका ये हो गया। तीसरा तरीका ये हो गया कि जैसे ही अगर आपने आप लोग यहाँ पे आप लोग डाउनलोड करके भी आप लोग देख सकते हो कि हमारी हमारी चॉइसेस कौन कौन से हमारी लॉक हुई है। तो इस प्रकार आप लोग अपना कम नॉर्मल तरीका कोई भी बच्चा भी जान जाएगा कि यहाँ पे कंप्लीट लिख रहा है मतलब हमारी चॉइसेस लॉक हो चुकी है। ठीक है, ये बात आपको क्लियर कर दी है। ठीक है बच्चों, तो आठ नवंबर का वेट करते हैं, फिर जैसे इनकी सीट अलॉटमेंट आएगी हम आपको सबसे पहले नोटिफाई कर देंगे। जैसे हमने सबसे पहले आपको मेरिट लिस्ट आपको सबसे पहले हमने हमने आपको मेरिट लिस्ट बताया था, हमने आपकी चॉइस फिलिंग भी आपको स्टेप बाय स्टेप बताया, हमने अभी आपको चॉइसेस लॉक हुआ है कि नहीं उसका भी तरीका हमने बता दिया। तो सबसे पहले जब आपकी सीट अलॉटमेंट भी आएगी हम आपको सबसे पहले नोटिफाई कर देंगे। साथ ही साथ सिक्योरिटी फी कैसे जमा करना ये भी हम आपको वीडियो के माध्यम से ही बता देंगे। साथ ही साथ अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड कैसे करें, साथ ही साथ आपको रिपोर्टिंग कैसे करनी है, सारी जानकारी देंगे। फिर आपको जिन बच्चों का फर्स्ट राउंड में नहीं हुआ उन बच्चों के लिए फिर सेकंड राउंड कब कब से स्टार्ट होगी, फिर सेकंड राउंड में क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा, सारे तक लास्ट राउंड तक हम आपका हम आपका सब सब कुछ बताएंगे, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखे रहिए, क्योंकि आप ही के हेल्प के लिए हमने वीडियो बनाया है और आप ही की सुविधा के लिए हम आपका वीडियो लाते हैं, ताकि आपका कोई भी आपको दिक्कत ना हो और आप लोग खुद से आप लोग अपना कर सको। तो ठीक है, एक बार जैसे हमने चॉइसेस लॉकिंग वाला बताया, आप लोग अपना चेक करके हमको कमेंट में बताइएगा। साथ ही साथ जिन बच्चों ने डिस्क्रिप्शन या कमेंट में Tiwari Classes से टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया, वहाँ पर भी ज्वाइन हो जाए, क्योंकि वहाँ पर भी कोई अपडेट आएगी इनकी पीडीएफ टाइप की, हम आपको वहाँ पर भी आपको अपलोड कर देंगे। ओके बाय बच्चों, सी बेस्ट ऑफ लक।